आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
निकट दृष्टि दोष एवं दीर्घ दृष्टि दोष में अंतर लिखिए, ये हमसे प्रश्न में कहा गया है। तो दोस्तों दृष्टि दोष के बारे में बात करते हैं। पहले हम मानव नेत्र का एक चित्र बना लेते हैं समझने के लिए, कुछ इस तरीके से कि ये गोला होता है, ठीक है। अब इस पे क्या होता है, यहाँ पर एक लेंस होता है जो उत्तल लेंस की भांति व्यवहार करता है और जिसका कार्य क्या रहता है, इसका कार्य रहता है कि जो भी प्रकाश किरण आ रही है समांतर, उसको फोकसित करके रेटिना पर पहुंचा दे। यहाँ कहीं पर रेटिना होता है जहाँ पर जो भी किरणें फोकसित होगी उसको हम देख पाते हैं, ठीक है। तो इस तरह की जो समांतर प्रकाश किरणें आ रही है यहाँ पर, ठीक है, तो इस समांतर प्रकाश किरणों को उत्तल लेंस कहाँ पहुंचाती है, फोकस बिंदु पर। तो इसका फोकस बिंदु रेटिना होता है, या जो लेंस रहता है नेत्र में उसका फोकस बिंदु होता है रेटिना पर, तो रेटिना पर पहुंचाते ऐसा कार्य रहता है। लेकिन धीरे धीरे क्या होता है कि दृष्टि दोष अगर आता है हम पे, तो वो क्या होता है, या तो फोकस दूरी बढ़ जाती है या घट जाती है, ठीक। तो नेत्रों की फोकस दूरी अगर रेटिना पर नहीं, रेटिना से आगे आ गई है, तो दोस्तों हमारा जो दूर बिंदु है वह हटकर पीछे आ जाता है। मतलब ये प्रकाश किरणों को पहले कितना मोड़ता था, पहले इतना मोड़ता था, अब ज़्यादा मोड़ दे रहा है, ज़्यादा मोड़ दे रहा है तो आगे कटान बिंदु मिल रहा है, तो आगे पर प्रतिबिंब बन रहा है। पहले कम मोड़ता था तो कहाँ पर बनता था, रेटिना पर बनता था, अब ज़्यादा मोड़ रहा है उसी समांतर प्रकाश किरणों को, तो यहाँ आगे पर रहा है रेटिना से, ठीक है ना। आप चित्र में देख पा रहे हैं यहाँ पर कैसे समांतर प्रकाश किरणें आ रही है और एक दूसरे को इस बिंदु पर काट रही है, मतलब फोकस बिंदु जो है रेटिना से आगे निकल गया है। अब फोकस बिंदु को पीछे लाना है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इस अवतल लेंस की फोकस दूरी को पीछे ले जाने के लिए, मतलब दूर ले जाने के लिए यहाँ पर एक उत्तल लेंस लगा देते हैं। तो उत्तल लेंस क्या करते हैं, जो समांतर प्रकाश किरण आ रहा है उसको थोड़ा सा फैला देता है, ठीक। और वो जो फैले हुए प्रकाश किरण है वो कहीं दूर पे बनते हैं, ठीक है, कहीं दूर पे एक दूसरे को काटते हैं, तो कितना दूर काटेंगे, रेटिना पर काटे, इतनी उपयुक्त क्षमता का हम उत्तल लेंस का उपयोग करते हैं। नीचे आप चित्र में देख रहे हैं यहाँ पर अवतल लेंस, सॉरी उत्तल नहीं अवतल लेंस, तो इतनी उपयुक्त क्षमता का अवतल लेंस का उपयोग करते हैं कि ये प्रकाश किरणों को जो सीधी प्रकाश किरण आ रही है, आप देख रहे हैं चित्र में यहाँ सीधी आ रही है प्रकाश किरणें, उसको थोड़ा सा बाहर की ओर अपसारित कर दे रहा है, ठीक है। और जो बाहर की ओर जा रही है फिर वो क्या हो रही है, वो लेंस पे पड़कर एक दूसरे को किस बिंदु पर प्रतिच्छेद कर रही है, रेटिना पर, ठीक है। तो प्रतिबिंब हमको रेटिना पर प्राप्त होता है, तो हमने यहाँ पर क्या लिए, अवतल लेंस लिए, ठीक है, अवतल लेंस। तो ये कौन सा दृष्टि दोष है दोस्तों, ये है निकट दृष्टि दोष। इसमें दूर की चीजें नहीं दिखाई देती, धुंधली दिखाई देती है, मतलब निकट दृष्टि दोष। यहाँ निकट की चीजें सारी साफ दिखाई देती है, लेकिन दूर के वस्तुओं को देखे तो वो हमको धुंधली दिखाई देती है, या फिर कहना चाहिए निकट दृष्टि दोष में जो दूर बिंदु होता है वो खिसक कर थोड़ा सा निकट आ गया रहता है, मतलब हमको प्रतिबिंब जो है रेटिना पर साफ कहाँ दिखाई देता है, केवल एक निश्चित बिंदु तक हमको वहां पर रेटिना पर साफ दिखाई देता है, उससे आगे अगर देखें तो धुंधली दिखाई देती है, ठीक है।
अब बात करते हैं दीर्घ दृष्टि दोष की, ठीक है? तो चित्र उसके लिए भी हमने संलग्न किया हुआ है, दीर्घ दृष्टि दोष। तो दीर्घ दृष्टि दोष में क्या होता है दोस्तों कि जो दूर की चीज़ें वो तो एकदम साफ़ दिखती है, ठीक है? दूर की जो चीज़ें हैं वो साफ़ दिखती है, लेकिन अगर पास की चीज़ों को हम देखें तो पास की जो चीज़ें हैं उनसे आने वाली जो प्रकाश किरणें हैं वो एक दूसरे को कहाँ पर काटती हैं? जितनी पास में ले लूँ उतनी ज़्यादा यहाँ पर अपसारित किरणें आएगी, और जितनी ज़्यादा फैली हुई किरणें आएगी वो उतनी दूर पर जाकर एक दूसरे को काटेगी, ठीक? और जितना दूर पर काटेगी वो रेटिना से पीछे हो जाएगा, तभी दीर्घ दृष्टि दोष हो जाएगा नेत्रों पे, ठीक है? तो अगर हम पास की चीज़ों को देखते हैं मतलब 25 सेंटीमीटर हमारा रहता है सीमा 25 सेंटीमीटर से नज़दीक की चीज़ों को हम धुंधला देखते हैं, साफ़ नहीं देख पाते। तो दोस्तों जिसको दीर्घ दृष्टि दोष है वो 25 सेंटीमीटर तक भी साफ़ नहीं देख पाता 25 से 35 के बीच भी साफ़ नहीं देख पाता, ठीक है? उससे दूर की चीज़ों को साफ़ देखता है, जितना नज़दीक लाओगे 25 सेंटीमीटर तक सीमा है, उससे नज़दीक नहीं लाना है। तो आप जितना नज़दीक लाओगे 25 सेंटीमीटर से बाहर, उतना ही क्या होगा, धुंधला दिखेगा इनको, ठीक है? तो इस तरीके से इसको हम क्या, कौन से लेंस का प्रयोग करके इसका निवारण करते हैं? उत्तल लेंस। उत्तल लेंस क्या करेगा दोस्तों, जो भी प्रकाश किरण आ रही है समांतर, उसको क्या करेगा, उसको थोड़ा सा यह अपनी साइड झुका देगा, ठीक है, अभिसारित कर देगा, ठीक। और इससे क्या होगा फिर, इससे ये होगा कि जो भी प्रकाश किरणें यहाँ अंदर की ओर झुकती हुई आ रही है वो आसपास ही काटेगी एक दूसरे को, और कहाँ काटेगी, रेटिना पर, जहाँ पर फोकस होना चाहिए था वहीं पर एक काटती है। जो फोकस बिंदु बनाती है ये दो उत्तल लेंस का संयोजन जो है, एक तो नेत्र लेंस हो गया, एक बाह्य रूप से हमने चश्मे का लेंस लगाया, वो वो दोनों उत्तल लेंस क्षमता को बढ़ा देती है, और क्षमता बढ़ गई तो प्रकाश किरणें अधिक मुड़ी, और अधिक मुड़ी तो पहले क्या है, कम मुड़ पा रही थी तो दूर पे फोकसित हो रही थी, अधिक मुड़ पाएगी तो क्या होगा, पास में फोकसित हो जाएगी, और कहाँ पास में होगी, करीब यहाँ रेटिना पे, नीचे वाले चित्र में आप देख सकते हैं, ठीक है। ये कौन सा लेंस है, ये है उत्तल लेंस। तो उत्तल लेंस दीर्घ दृष्टि दोष को प्रयुक्त निवारण करने के लिए प्रयुक्त किया जाता है, और अवतल लेंस निकट दृष्टि दोष के निवारण के लिए प्रयुक्त किया जाता है, ठीक है। प्रश्न में क्या पूछा था, निकट दृष्टि दोष एवं दीर्घ दृष्टि दोष में अंतर लिखिए, ठीक। तो अंतर क्या लिख सकते हैं यहाँ पर हम हम लिख सकते हैं कि निकट दृष्टि दोष में निकट की वस्तुएँ साफ दिखाई पड़ती, दूर की वस्तुएँ धुंधली दिखाई पड़ती, और दीर्घ दृष्टि दोष में क्या होता है, दूर की वस्तुएँ साफ दिखाई देती है, निकट की वस्तुएँ धुंधली दिखाई देती है। निवारण के लिए चश्मा हम अवतल लेंस और उत्तल लेंस क्रमशः उपयोग में लाते हैं निकट दृष्टि दोष तथा दीर्घ दृष्टि दोष के लिए, ठीक है। अंतर हम यह लिख सकते हैं कि दूर की वस्तुएँ धुंधली दिखाई देती है और दूर दृष्टि दोष में निकट की वस्तु धुंधली दिखाई देती है। और क्या लिख सकते हैं कि निवारण के लिए अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है निकट दृष्टि दोष में, और दूर दृष्टि दोष में निवारण के लिए उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। और भी अंतर हम ये कॉन्सेप्ट को समझकर बता सकते हैं दोस्तों कि इसमें क्या होता है, निकट दृष्टि दोष में जो प्रतिबिंब है वो रेटिना के आगे बनता है, दूर दृष्टि दोष में प्रतिबिंब रेटिना के पीछे बनता है, ठीक है। और क्या बता सकते हैं कि निकट दृष्टि दोष में जो दूर बिंदु होता है वह नजदीक आ जाता है, अनंत नहीं रहता, लेकिन दीर्घ दृष्टि दोष में दूर बिंदु अनंत ही रहता है, निकट बिंदु है वो 25 सेंटीमीटर से आगे खिसक जाता है। ऐसी बहुत सारी अंतर हम यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। तो दिए गए प्रश्न के लिए इतना अंतर काफी है। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।